Hello friends, welcome to HP Study Hub. I hope you all are doing well. आज दिनांक है पाँच जनवरी, तो चलिए देखते हैं पाँच जनवरी के करंट अफेयर और Static GK के टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को। क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें आपसे पूछा गया है the FIFA council has postpone the FIFA men's under seventeen and under twenty world cup twenty twenty one till when. तो फर्स्ट क्वेश्चन में फ्रेंड्स आपसे पूछा गया है कि फीफा काउंसिल ने हाल ही में मेंस अंडर सेवनटीन और अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो कि हेल्ड होने वाला था ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, इसको पोस्टपोन कर दिया है कौन से साल तक? आपके गिवन ऑप्शन यहाँ पे रहे और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका ऑप्शन बी 2023 तक। तो हाल ही में federation for international football association ने पोस्टपोन किया है फीफा मेंस अंडर सेवनटीन और अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड कप को ड्यू टू कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण, और अब ये आपका हेल्ड होगा 2023 में। और जो men's under seventeen FIFA world cup है ये होगा फ्रेंड्स आपका पेरू में, और मेंस अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड कप है वो आपका हेल्ड होगा अब इंडोनेशिया में। ठीक है, पहले भी आपका 2021 में इन्हीं दो कंट्रियों में हेल्ड होने थे रिस्पेक्टिवली, लेकिन फ्रेंड्स अब जो है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण इनको 2023 तक शिफ्ट कर दिया है। तो आज का मेरा फर्स्ट क्वेश्चन आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि पेरू की कैपिटल कहाँ पे है और इंडोनेशिया की कैपिटल कहाँ पे है। फीफा के जो प्रेसिडेंट है प्रेजेंट में वो है गियानी इन्फेंटिनो, आप इनका नाम याद रखें गियानी इन्फेंटिनो। और फीफा के हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेंगे स्विट्जरलैंड में। और फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप ये भी याद रखें कि इंडिया होस्ट कर रहा है under seventeen women world cup twenty twenty two में। ठीक है, आप इसे भी याद रखें, वुमेन का जो अंडर सेवनटीन वर्ल्ड कप होना है वो होगा इंडिया में। Next question, question number two, जिसमें आपसे पूछा गया है which country, which country government recently amends it is national anthem to honour their indigenous people. तो हाल ही में कौन सी देश की सरकार ने अपने नेशनल एंथम में अमेंडमेंट्स किए हैं ताकि वो ऑनर्स दे सके वहाँ के इंडिजीनियस पीपल को? आपके गिवन ऑप्शन फ्रेंड्स यहाँ पे रहे और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन, ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया देश की गवर्नमेंट ने हाल ही में अमेंड्स किया है अपनी नेशनल एंथम में ताकि वो ऑनर्स दे सके वहाँ के इंडिजीनियस पीपल को, जो कि वहाँ, जो कि ऑस्ट्रेलिया में लगभग दो हज़ार साल से वहीं पे ही, वहीं की जो फ्रेंड्स आपकी कम्युनिटी है।
तो फ्रेंड्स इन्होंने जो अपनी नेशनल एंथम की फर्स्ट लाइन है उसके सेकंड फ्रेज में चेंज किया है, जो कि था आपका for we are young and free, और अब यहाँ पर यंग की जगह फ्रेंड्स आपका ऐड होगा for we are one and free. Prime minister हैं ऑस्ट्रेलिया के स्कॉट मॉरिसन, आप इनका भी नाम याद रखें, और कैपिटल है यहाँ की कैनबेरा। अगर ऑप्शन ए को देखें न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड की जो कैपिटल है वो है वेलिंगटन। ठीक है फ्रेंड्स, आप इसे याद रखें। पहले जो न्यूजीलैंड की कैपिटल थी वो थी ओकलैंड, लेकिन इसको अब चेंज कर दिया है वेलिंगटन में। पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद, जापान की कैपिटल है टोक्यो में। Next question, question number third, जिसमें आपसे पूछा गया है recently which state government has decide to launch Kisan Kalyan Mission for the farmer. आपके given option A B C D. तो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने हाल ही में किसान कल्याण मिशन स्कीम को लॉन्च करने का फैसला किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन, ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने हाल ही में फैसला किया है कि वो कल टुमारो यानी कि 6 जनवरी 2021 को लॉन्च करेंगे किसान कल्याण मिशन। और ये फ्रेंड्स स्कीम या फिर यह मिशन कहूँ इसलिए लॉन्च किया जा रहा है ताकि फार्मर की जो इनकम है उसको डबल किया जा सके इन दी स्टेट में। तो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने ये जो निर्णय लिया है उसमें जो फ्रेंड्स इनका साथ देंगे the department of horticulture, Mandi Parishad, animal husbandry, sugar cane food and supply, fishery and Panchayati Raj department, ये सब मिलके फ्रेंड्स काम करेंगे ताकि जो फार्मर्स की इनकम है उनको डबल किया जा किया जा सके विद इन दी स्टेट। और फ्रेंड्स अगर बात करूँ सीएम जो है उत्तर प्रदेश के प्रेजेंट में योगी आदित्यनाथ, आप जानते ही होंगे इनको, और उत्तर प्रदेश के जो गवर्नर है वो है आनंदीबेन पटेल, और ये प्रेजेंट में इसके साथ मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं। The next question, question number four, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे पूछा है इंडियाज फूड रेगुलेटरी बॉडी जो कि आपकी एफ एस एस ए आई यानी कि food safety standard authority of India reduce limits for trans fat levels in food of 3% by which year. तो फसाई ने फ्रेंड्स हाल ही में रिड्यूस करने की बात की है ट्रांस फैट को अपने फूड में बाय 3% कौन से साल तक? आपके गिवन ऑप्शन यहाँ पे रहे और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन, ऑप्शन सी 2021 तक। तो यहाँ पे friends the food safety and standards authority of India ने अमाउंट जो होता है ट्रांस फैटी एसिड्स का उसको रिड्यूस करने की बात की है 3% बाय 2021, और उनका ये एम है कि इसको वो रिड्यूस करेंगे two percent by the twenty twenty two. आप इसे भी याद रखें। और फ्रेंड्स, ये जो ट्रांस फैट को रिड्यूस करने का सिलसिला अभी से नहीं चला है, इससे पहले 2015 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और साथ में इसके साथ फसाई ने भी ये डिसाइड किया था कि ये जो है ट्रांस फैट को रिड्यूस करेंगे बाय 5%। तो हाल ही में न्यू अपडेट के साथ फसाई ने डिसाइड किया है कि वो रिड्यूस करेंगे ट्रांस फैट को 2%। और ये इसलिए किया जा रहा है क्योंकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एक रिसेंटली रिपोर्ट के अनुसार अप्रोक्सीमेट 5.4 लाख यानी कि लगभग साढ़े पाँच लाख लोगों की हर साल मृत्यु होती है due to consumption of industrially produce trans fatty acid foods. तो due to friends trans fat food के कारण लगभग साढ़े पाँच लोगों की मृत्यु होती है अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू एच ओ। तो इसी को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी डिसाइड किया कि वो अपने फूड्स में ट्रांस फैट की वैल्यू को रिड्यूस करेंगे। और फ्रेंड्स डब्ल्यू हेल्थ जो डब्ल्यू एच ओ ये इन्होंने तो टारगेट रखा है कि ये एलिमिनेट कर देंगे ग्लोबली ट्रांस फैट को बाय 2023, यानी कि 2023 तक डब्ल्यू एच ओ ने टारगेट रखा है एलिमिनेशन का, एलिमिनेट करने का ट्रांस फैट को। अगर बात करूं फसाई की, तो फसाई जो आपकी सेटअप किए गए थे, फॉर्म किया गया था, ये किया गया था अगस्त 2011 में और इसके हेडक्वार्टर देखने को मिलेंगे आपको न्यू दिल्ली में। और प्रेजेंट में जो इसकी चेयरपर्सन है वो है रीता त्योतिया, अब इनका नाम भी याद रखें। और इसके जो सीईओ है यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर वो है अरुण सिंघल। और जिस मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है फसाई वो है the ministry of health and family welfare, जिसके प्रेजेंट में आपको मिनिस्टर मिलेंगे doctor Harshvardhan Singh. The next question, question number 5, जिसमें आपसे पूछा गया है national income estimates in India are prepared by. जो नेशनल इनकम देश की निकाली जाती है उसको कौन तैयार करता है? आपके गिवन ऑप्शन यहाँ पे रहे planning commission, reserve bank of India, central statistical organisation या फिर इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option, option C, central statistical organisation या फिर ऑफिस। तो नेशनल, देश की नेशनल इनकम एस्टिमेट करता है सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन और ये आपका फाउंड किया गया था 2 मई 1951 को। आप इस डेट को भी याद रखें। इसके हेडक्वार्टर हैं न्यू दिल्ली में और ये जिस मिनिस्ट्री के अंडर काम करता है वो है ministry of statistics and programme implementation. आप इस मिनिस्ट्री का नाम याद रखें, ministry of statistics and programme implementation. Reserve bank of India के प्रेजेंट में जो गवर्नर है वो है शक्तिकांत दास। आप इनका भी नाम याद रखें, Shaktikanta Das. The next question, question number 6, जिसमें आपसे पूछा गया है the tropic of Cancer does not pass through which of this Indian state. तो गिवन ऑप्शन में से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कौन सी स्टेट से नहीं गुजरती है? आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल, राजस्थान या फिर ऑप्शन डी उड़ीसा। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा ऑप्शन, ऑप्शन डी उड़ीसा। उड़ीसा जो है या उड़ीसा इसका जो राइट आंसर होगा। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडियंस की आठ स्टेट से होकर गुजरती है। वो जो आठ स्टेट है वो है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल, झारखंड, त्रिपुरा एंड मिजोरम। आप इन स्टेट्स के नाम याद रख लें, ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है।
The next question, question number seven, जिसमें आपसे पूछा गया है the purest form of iron is. Iron की सबसे ज़्यादा प्योरेस्ट फॉर्म कौन सी होती है? आपके गिवन ऑप्शन यहाँ पे रहे, option A wrought iron, option B steel, option C pig iron या फिर ऑप्शन डी निकल स्टील। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सेवन का वो होगा option A wrought iron. Wrought iron जो होती है फ्रेंड्स वो होती है आयरन की सबसे प्योरेस्ट फॉर्म, और ये प्योरेस्ट फॉर्म इसलिए होती है क्योंकि ये कंटेन करती है आपका लगभग ज़ीरो दशमलव वन टू से लेके ज़ीरो दशमलव टू फाइव परसेंट के बीच में।
नंबर एट, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। Fathometer is use to measure. Okay, given option यहाँ पे रहे कि फैथोमीटर किसके लिए, फैथोमीटर से क्या मेजर किया जाता है। Okay, given option earthquake, rainfall, ocean depth या फिर साउंड इंटेंसिटी। तो इसका जो राइट आंसर होगा फैथोमीटर को फ्रेंड्स यूज किया जाता है मेजर करने को ओशन की डेप्थ को। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप इसे याद रखें। फैथोमीटर फ्रेंड्स फाइंडर ये जो क्या करता है आपका मेजर करता है ओशन की डेप्थ को, और ये जो फ्रेंड्स आपका यूज करता है sound wave to determine the depth of the water. तो साउंड वेव्स के जरिए फ्रेंड्स ये हेल्प करता है फैथोमीटर को, फैथोमीटर की डिटरमाइन करने के लिए डेप्थ ऑफ द वाटर। अगर ऑप्शन ए को देखें अर्थक्वेक, तो अर्थक्वेक को, अर्थक्वेक की इंटेंसिटी को मेजर करने के लिए जो स्केल यूज की जाती है उसे कहते हैं आपका रिएक्टर स्केल। आप इसे याद रखें, द इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक की नापी जाती है, मेजर की जाती है रिएक्टर स्केल से। उसी तरह साउंड इंटेंसिटी ऑप्शन डी जो है यहाँ पर उसको मेजर करने के लिए जो स्केल यूज होती है वो होती है आपकी डेसिबल स्केल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसमें आपसे पूछा गया है which river of India is called Vriddha Ganga या फिर वृद्धा गंगा। तो कौन सी रिवर को भारत की वृद्ध गंगा के रिवर्स गंगा के नाम से जाना जाता है? अगला ऑप्शन है कृष्णा, गोदावरी, कावेरी या फिर ऑप्शन डी नर्मदा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन, ऑप्शन बी गोदावरी। तो गोदावरी जो रिवर है उसको कहा जाता है वृद्ध गंगा के नाम से भी। और फ्रेंड्स ये जो रिवर है ये इंडिया की दूसरी सबसे लंबी नदी है आफ्टर गंगा रिवर, और ये जो है आपकी एक पेनिनसुलर, पेनिनसुलर रिवर है। टेन और आज का ये लास्ट क्वेश्चन जिसमें आपसे पूछा है which foreign country is closest to Andaman island. तो अंडमान आइलैंड के पास सबसे क्लोज कंट्री कौन सी है? आपका क्वेश्चन है श्रीलंका, इंडोनेशिया, म्यांमार या फिर पाकिस्तान। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, म्यांमार जो कंट्री है वो सबसे क्लोजेस्ट है अंडमान आइलैंड के। तो फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में हमने देखे टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए होगी तो आप हमारे Telegram group HP study hub को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको हमारे सभी लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे हैं फ्रेंड्स, उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तब तक के लिए फ्रेंड्स अपना ख्याल रखें, सेफ रहे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।